है है पी वर्डे और तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो वो जे लाल वाला बटन है उसके फूट भेक के मारो या फिर मॉंबत्ती मुझे नहीं पता बस प्लिक हो जाना चाहिए एक बिर्यानी है हमारी रेडी है देख सकते हैं आप मार्शले से खुश्रूब बहुत अ तो आज मैं आप सब्सक्राइब करने वाली हुए एक बिर्यानी की रेसिपी और आज है चार मार्श चार माज को मेरी वाजी का बड़े आता है तो आज मेरी वाजी के जनम दीन है और यह देखें अम्मी शाइद यहां पर क्या कर दिखाती हूं आपको यहां पर शाइद ल अंडे को बॉल करने के बाद में चिल के निकाल लिए देख सकते आप यहां पर हमने लिया है डावली स्टीम पका चावल हाब के देख सकते आप चावल को मैं एक घंटे पाले पानी में भिंगो के रखी थी आप हमने लिया है तीन मेडियम साज की प्याज को ने सलाइस कर एक टीस्पून जीरा पॉडर दो टीस्पून लाल मिच पॉडर दिस्पून धनिया पॉडर हाप टीस्पून काली मिर्च पॉडर दो टीस्पून बिर्यानी में शाला पॉडर चार लॉंग लिया है हमने दो तेज पति लिया है हमने दो बड़ी लैची दो छोटी लैची जावित्री का फूल, पूंजीरा, थोड़े से साबुत काली मिर्च, एक डाल चीनी का टुगरा लिया है, हमने देख सकते हैं, आप पतीली पाइन ओल सामी करेंगे, ओल गरम हो गया है तब हम आप गरम मेशाले सामी करेंगे, दो तेज पत्ता, आप इस पूंजीरा सामी करें एक छोटीला चीनी सामी करेंगे, एक बड़ी थाया सा मी करेंगे, दो लॉंग करेंगे, मिशाले को हगे हलका़ सा च्टक जाने के इंतिजार करेंगे, मिशाले च्टक गे, तब हम पर यहां चावल सामी करेंगे चावल को एक बार चम्मच चला देंगे पानी चावल से कि उपर हुँ चाहिए इस तरीके से हम चम्मच को चावल की उपर लग कर देखेंगे देखेंगे नमक टेस्ट कर लेंगे हमारी चावल में नमक सही है तो हम ढग देनी चावल को पड़ाई में रिफाइन वोल हमने शामिल कर देखेंगे रिफाइन वल गरम हो गया तब हम यहां पर अंडे करेंगे कर देखेंगे रिफाइन शामिल करेंगे रिफाइन शामिल करेंगे तेल गरम हो गया तब हम प्याज सामिल करेंगे करेंगे प्याज को मालग बताम में शामिल कर लेंगे प्याज को में इसमें रहन देंगे यहां पर हम हाप्ते पुन साबद जीरा सामिल करेंगे साल चीनी का टुप्याज एक छोटी लेंची पुरहें सावत काली मिर्ट जाबिद्री का एक पुल पड़ी लेंची अर्टार पुल एक दो लॉंग शामिल कर देंगे शाले के चटक जाने के इंतिजार करेंगे यहां पर दो चमश लसन आद्र के प्लेश चामिल करेंगे एक मिनट तक लसन आद्र के पेश्ट को भूण लेंगे अच्छे से चावल को मिल बडेंगे देख लेंगे पांपिक धिजिए पांब हमारा कुस्त को होना सब्सितार हो गया है अगा हुआ कि आपल को चेक कर लेंगे हैं चावल हमारा हो गया है तो गयस हम बंद कर देंगे लखिण पेश्ट को घूंते भी, अएक मिन ठोगे थाए, तब हम यहाँ पे तेमाटर को पेष्ट सामिल करेंगे अब हम याप मिशाले के पौड़ शामिल करेंगे जो मैंने आपको पहले बता दिये सामिल कर देंगे हरी मिर्स सामिल करेंगे नमक शामिल करेंगे और शार मिशाले को अच्छे से मिस्ट कर लेंगे कि आरे मिसाले को शाप करने के बद मिसाले को हम दू मिंट तक अच्छी सी बुशने के मिंसाले को गुंथे वे दो मिन्ट सब्सक्रिए दूजबि आ पनीकर थोड़ा है प्याद सामी करेंगे और चाहिएधी लगाए कि विल्याद्य कि मिसाले को अच्छे तरीके से हम 5-6 मिनिट तक भूनेंगे हाई प्लेन पर मिसाले को भूनते वह 5-6 मिनिट होगे तब हम यहां पर अंडे सामी करेंगे मिक्स कर लेंगे अंडे को मिसाले में अच्छे तरीके से अंडे को हम लो प्लेन पर 2 मिनिट तक पकाएंगे अंडे को बिर्यावी में पक्ते वे दो मिनेंट हो गए तो हम गयाद बंद कर देंगे बिर्यानी किलाए लगाएंगे तो मैंने थोड़े चावाड प्लेट में अलग कर लिए देशे प्याद और थोड़े से हमने पतीले में ही रहन दिये तब यहां पे हम अंडा और ग्रेज में शामिल करेंगे बिर्यानी में अब यहां पे हम रेट फूट कलव सामिल करेंगे अब यहां पे हम फ्राइ की हुए प्याज सामिल करेंगे आफ यहां पर चॉपति यह दूसरी ले लगाएंगे सांधिया है अश्य तरीके से यह आप-धनेक-प्ति शामिल करेंगे अल्मोनियम वाल करेंगे को पतीलये के ऊपर बजन वाली चीर रखेंगे इसे इस थे अभार नहीं आएगी लो फ्रेन पर वाल प्यूंट तक बिर्यानी को दम पर रखेंगे बिर्यानी को देख लेंगे देख सकते हैं आप अलग बड़तर में शामी करके दिखाती है एक बिर्यानी हमारी रेडी है देख सकते हैं आप मार्शला से खुषूब बहुत अच्छी आ रही है और देखने भी बहुत अच्छी लग रही है इस तरी से आप भी बनाएं आपकी फैमली को परशंद आएगी देखें गाइस हम यहां पर खाना खान जारें देख से तो आप देखो हमी खा रही हूं यहां पर शायद कहा रहा है देखो एक बिर्यानी और शलाद तो खाना खाने के बाद मिलती हूं मैं आपसे है वर्थ देदी आप घपी वर्थ देटी एर साइन आपी तो मैं काट दूग यहां पर केक खाने जारी देख सिट आप खाने के बाद मिलती हूं मैंसे तो कैसे लगी आपको मैरे एक बिर्यानी वाली रेटियो और चोटे-स बढ़री लिए और भी मेरे चाइनल पे नहीं हो और सब्सक्राइब करें आज की इतना ही फिर मिलें एक ब्लोग के साथ असलाम लेकूम बवाइ